कथा सुनने का लाभो प्राप्त होता है और जिन्होंने सातो दिन कथा सुनी है उनके भागे पावर्णन तो ब्रह्मा जी भी नहीं कर सकते बड़ा अधुद्र आज आपका सवाध्य है मेरा निवेदन है पुना एक बार की कोई भी अपने जगे आगे जगे ना छोड़के बैठे एकदम कबर करके बैठे सांती से बैठे आज यह मन बना कर बैठे कि हम बीच में से एक भी बार नहीं उठेंगे ऐसे तो आप बुटते नहीं है एकाद को कोई छोड़ दिया जाए तो पर प्रौपर सुनते और फिर भी आज इस पेसली नियम इसलिए बना लें क्योंकि आज का दिन संपून दिवस है हम सब के लिए महत पून दिवस है आज का दिन अगर हम कता सुनेंगे मन लगाकर तो स सातो दिन का पुन्य हमें प्राप्त होगा तो इसलिए इसलिए बड़ा सान तुछे दोकर बैठकर आज पून अतह मन लगाकर श्रवन करें आए पहले विश्म शान्ति के लिए प्रे करते हैं सबी लोग भाद जोड़ेंगे उसके बाद हम और आप सबी आगे पढ़ेंगे इस्वरे साव सुपी हम